गुद मॉनिंग चुल्रेंग, हावर यू अल, I hope everyone must be fit and find, okay, I can hope this, my dear children, today I am going to start chapter number 6, ओमाना स्चने, यानि की ओमाना की यात्रा, यानि की आपको इस स्टोडी में आपको ओमाना के बारे में जाने का मौका मिलेगा, and her best friend, उसकी best friend राधा थी, उनके बारे में आपको जाने का म और केरेला, उनको क्या-क्या देखने को मिला, ये सारे चीज़ें आपको ओमाना के जर्नी में, इस डायरी में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, तो चलो, my dear students, let's start the story, ओमाना and her best friend राधा were very excited, यानि कि ओमाना उसकी जो best friend राधा थी, वो काफी खुश थे, they were going on a train trip to केरे वाले थे, ओमाना was going to her grandmother's house and राधा was going with her family for a holiday, यानि कि ओमाना जो है, अपनी दादी मा के खड़ जाने वाले थी, और राधा जो है, वो अपनी छुट्टियां इस्पेंट करने के लिए जाने वाले थी, ओमाना's father had gone to book train tickets for both the families, यानि कि ओमाना के फाधर गए a railway station, दोनों फ लिए tickets book करने के लिए, दें just two days before their journey, यानि कि यातरा के just दो दिन पहले, राधा fell down from her bicycle and fracture her right leg, राधा जो है, साइकल से गिर जाती है और आपने उसकी right leg, यानि दाएं पैर तूट जाती है, हर leg was put in the plaster, उसके जो पैर था, वो प्लास्टर में डाला हुआ था, the doctor said that she should not move her legs for six weeks डॉक्टर ने कहा कि वो six weeks, यानि कि देर मैने के लिए अपने पैर नहीं हिला सकती है, राधा's family had to cancel their tickets, यानि कि राधा के परिवार को आप ticket cancel करना पड़ा, the two friends were very sad, यानि कि ओमाना और राधा, ये दोनों जो friends थे, दोनों काफे दुखी हो गे, they had made so many plans, उन्होंने बहुत सारे plans mind में sit के वे थे, कि वो केरेला जाएंगे, they will do this, they will do this, okay, but this time, their plans are going to end now, they had made so many plans about what they would do together on a trip, then Radha's amma had made an idea, यानि कि राधा के दिमाग में एक idea आता है, ओमाना, why don't you write down everything about your trip in a diary, यानि कि राधा की जो मा है, ओमाना को कहती है कि क्यों नहीं तुम डैरी लिखती हो, अपनी ट्रिप के बारे में डैरी में लिखो, then when you come back, राधा can read all about your trip, जब तुम वापस लोट किया होगी, तो राधा तुमारे डैरी को पढ़ी किया, उसके बा the time on the train, यानि कि यदि तुम डैरी लिखोगी, तो तुम्हारी जो तुमने यात्रा की, यात्रा में तुम्हें जो जो different places आपको देखने को मिले, या different people जो आपको देखने के मिले, वो सारी बाते आपको याद भी रहेगी, और उसके बाद आपका train में टाइम भी पास हो जा with the blank pages to write all about her journey, ओमाना घर जाती है, एक plain paper blank pages, साधा pages को लेती है, और उसके बाद अपने यात्रा के बारे में लिखना सुरू कर देती है, here are some pages from ओमाना's diaries, where you to read, यानि कि अब आपको ओमाना ने जो diary लिखा है, अब आपको उस diary को पढ़ना है, okay, my dear children, this is all for today now, and in the next coming class, I will read about ओमाना's diary, यानि को ओमाना डारे में क्या क्या लिखती है, आपको नेक्स क्लास में पढ़ने का मौका मिलेगा, till then, you read the remaining pages of this chapter, यानि कि आप जितने pages बचे हैं, वो इस pages को आप खुद से रिट करने की कोशिश करेंगे, difficult words को find out करने की कोशिश करेंगे, और इस story को समझने की कोशिश करेंगे, okay, my dear students, good bye.